हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है, समरूप आवेशित ठोस गोले की सतह से बाहर की तरफ पाँच सेंटीमीटर व दस सेंटीमीटर की दूरी पर विभव दस सौ वोल्ट तथा पचहत्तर वोल्ट है तो इसकी सतह पर विभव जो है डेढ़ इसके आंसर कुछ हैं। तो चलिए हम देखते हैं। तो यहाँ से अगर हम देखें, ये हमारा कोई गोला है, ठोस आवेशित गोला। इस पर हम मान लेते हैं आवेश कितना है क्यू। सेंटर इसका जो त्रिज्या आर है। हमें कोई इस पॉइंट पर जो है, अगर हम इसको ए मान ले तो वी ए बराबर हमें दिया है सौ। सिमिलरली यहाँ कोई पॉइंट है, अगर हम बी तो वी बी बराबर हम दिए हैं, ये कितना है पाँच पाँच सेंटीमीटर सतह से, ये सतह से दस सेंटीमीटर दूर पचहत्तर दिया है। तो वी ए की बात करें तो ये होता है के क्यू बटे आर आर हमारा कितना है, आर प्लस पाँच बराबर ये हो गया सौ। वी बी की बात करें तो ये हमारा हो जाएगा के क्यू बटे आर प्लस दस बराबर पचहत्तर, ये हमारा पचहत्तर है। अब V A by V B करेंगे तो हम यहाँ से अगर V A by V B करेंगे तो आर बराबर देखेंगे हमारा दस सेंटीमीटर आएगा। ये सिंपल ही है, आर आपको जो है V A by V B कर देंगे तो आपको जो है आर मिल जाएगा दस सेंटीमीटर। तो अब चलिए हम देखते हैं, अगर हम बात करें तो अब हमसे क्या पूछा है कि इसकी सतह पर विभव कितना होगा, तो उसके लिए चलिए हम क्यू का मान निकाल लेते हैं। तो क्यू बराबर जो है हम पहले किसी भी उसमें देख लें, तो वी ए से अगर हम यहाँ पर रख देते हैं आर का मान तो देखते हैं वी ए बराबर कितना दिया है सौ, तो यहाँ से हो जाएगा के क्यू बटे पंद्रह बराबर सौ। तो यहाँ से क्यू का मान कितना निकल के आ जाएगा सौ गुणित पंद्रह बटे के, ये हमारा क्यू का मान निकल आया है। अब यहाँ से हमसे क्या पूछा है, अगर हम पहले कंडीशन की ओर देखें तो पहले में हमसे पूछा है कि इसकी सतह पर विभव कितना होगा। इसकी सतह पर विभव मतलब के क्यू बटे आर, तो क्यू का मान हमने कितना निकाला है सौ गुणित पंद्रह बटे के, और आर कितना हो जाएगा, आर हमारा हो जाएगा सतह के लिए दस सेंटीमीटर। यानी अगर हम यहाँ से देखें ये कट गया दस दहमा सौ यानी डेढ़ सौ वोल्ट, यानी हमारा पहला जो है सही है। अब बोल रहा है कि गोले पर आवेश कितना होगा, गोले पर आवेश कितना होगा तो हम यहीं से निकाल सकते हैं। यहाँ से देखें हमने निकाला है सौ गुणित पंद्रह, अब यहाँ से के का मान रख दें नौ गुणित दस की पावर नौ, तो हमें हमें मान निकल आएगा अगर तीन से काटें इसको। अच्छा, चूंकि ये सेंटीमीटर में है तो अगर हम इसको जो है मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा, यानी एसआई यूनिट में रहेगा। तो अब देखते हैं ये तीन त्रिक्का नौ, तीन पचे पंद्रह, ये सौ से इधर सौ चला जाएगा यानी पाँच बटे तीन और ये दस की पावर नौ ऊपर जाएगा तो दस की पावर माइनस नाइन कूलम, यानी जो हमारा ऑप्शन बी है ये भी सही है। अब हमसे बोल रहा है सतह पर विद्युत क्षेत्र इतना है, तो सतह पर विद्युत क्षेत्र अगर हम चलिए देखते हैं, सतह पर विद्युत क्षेत्र के लिए हम दे देखें, ये हो गया के, के की पावर के क्यू का मान हमने निकाला है, तो हमारा जो ये होगा वैल्यू होगा, तो हम देखते हैं हमसे क्या बोला, सतह पर विद्युत क्षेत्र, तो सतह पर विद्युत क्षेत्र इसका कितना होगा। सतह पर इसके विद्युत क्षेत्र के लिए हम बच्चों एक जानते हैं फार्मूला क्या होता है। अगर हमें एकदम सतह, ये नहीं बताया कि सतह के बाहर या कहीं, तो इसका एक वो होता है कि अगर मान लीजिए हमसे विद्युत क्षेत्र पूछ रहा है तो ये हो जाएगा हमारा के क्यू और ये होता है आर स्क्वायर कितना दिया है, के क्यू बटे आर स्क्वायर, आर कितना है के क्यू, तो के के का मान है नौ गुणित दस की पावर नौ और क्यू का मान हमने निका यहाँ से सिंपली देखें, के क्यू का मान हमने निकाला है सौ गुणित पंद्रह बटे ये कितना हो गया के। अब आर का मान कितना है, आर का मान हमने यहाँ से देखिए, आर का मान हमने दस रखा है तो दस का कितना हो गया, ये हमारा हो गया दस गुणित दस की पावर माइनस दो का स्क्वायर, क्योंकि वो सेंटीमीटर में है तो यहाँ से हम देखें कैसे के कट जाएगा, तो हमारा आ जाएगा सौ गुणित पंद्रह बटे ये हमारा सौ हो गया और दस की पावर माइनस चार। तो हम ये देखें ये सौ से ये सौ कट गया तो हमारा जो है ये ऊपर जाएगा तो हमारा कितना आ जाएगा पंद्रह, ये दस की पावर चार हो जाएगा, यानी दस की पावर। अच्छा यहाँ पर हमने तो रख दिया है, लेकिन हमारा जो है ये, ये भी सॉरी ये भी, ये कितना होगा, ये भी तो मीटर में है ना, इसको भी मीटर में करना पड़ेगा, तो ये हमारा दस की पावर माइनस दो रखना पड़ेगा। ये यहाँ पर हमने किया था एसआई यूनिट में, तो ये हमारा आ जाएगा पंद्रह गुणित दस की पावर माइनस दो इंटू ये जाएगा तो दस की पावर चार हो जाएगा, यानी ये दो से दो कट जाएगा, यानी पंद्रह सौ वोल्ट पर मीटर। यानी हमारा जो ये है विद्युत सतह पर विद्युत क्षेत्र जो है ये भी सही है। अब चौथे ऑप्शन के लिए देखें केंद्र पर विभव, तो बच्चों हम जानते हैं केंद्र पर विभव, केंद्र पर विभव की बात करें तो ये होता है डेढ़ गुना सतह पर विभव।
सतह पर विभव। तो अगर हम यहाँ से देखें तो हमने सतह पर विभव निकाला है डेढ़ सौ तो ये हमारा कितना आ जाएगा दो सौ पच्चीस, यानी ये इसका भी आंसर सही है, यानी इसका जो आंसर है वो ए बी सी डी चारों सही है। Thank you.